Hello friends, welcome back to my channel. So friends, हम लोग NTA-UGC NET के प्रिपरेशन कर रहे हैं एंड हम लोगों का सब्जेक्ट है Education पेपर टू, है ना। एंड आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे वो टॉपिक यूनिट सेवन से लिया गया है। अ, दो टॉपिक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है एंड एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। उनमें से एक है Flander Interaction Analysis Category System and second है गैलोवेज Interaction Analysis System. ठीक है, तो फ्रेंड्स हम लोग आज Flander Interaction Analysis Category System discuss करेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में गैलोवे का डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो Flander Interaction Analysis Category System ये किन्हों किसने दिया था? नेड फ्लैंडर ने दिया था एंड इनके नाम से ही इनका ना, इस एनालिसिस सिस्टम का नाम हो गया Flander Interaction Analysis System. कब दिया था इन्होंने? 1955 से लेके 1960 के बीच इन्होंने दिया था ये Interaction Analysis System. ठीक है, और ये होता क्या है? ये है ऑब्जर्वेशनल टूल। इनको ना ये एनालिसिस सिस्टम जो है ये एक ऑब्जर्वेशनल टूल है, मतलब ये यूज़ करते हैं टीचर के बिहेवियर को एनालाइज करने के लिए। ठीक है, टीचर बिहेवियर मतलब एक क्लासरूम सिचुएशन में टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में टीचर एंड स्टूडेंट के बीच जो इंटरेक्शन होते हैं उनको एनालाइज करते हैं ये ऑब्जर्वेशनल टूल यूज़ करके। ठीक है, एंड इसमें से क्या हेल्प होते हैं? इसमें से हेल्प ये होता है कि टीचर के जो बिहेवियर होते हैं ना, उन बिहेवियर को आ, वो मॉडिफाई कर सकते हैं, क्योंकि टीचर बिहेवियर के ऊपर मतलब टीचर के जो बिहेवियर्स हैं ना वो इन्फ्लुएंस करते हैं स्टूडेंट के ऊपर, है कि नहीं। तो इसीलिए टीचर बिहेवियर जितना मॉडिफाई टीचर अपने बिहेवियर को जितना मॉडिफाई करेंगे उतना ही टीचिंग लर्निंग प्रोसेस इफ़ेक्टिव होगा, है कि नहीं। इसीलिए टीचर को बिहेवियर को एनालाइज करने के लिए, टीचिंग लर्निंग सिचुएशन में एनालाइज करने के लिए यूज़ करते हैं ये ऑब्जर्वेशनल टूल। ठीक है, और यहाँ पे ना मेन फोकस दिया जाता है वर्बल बिहेवियर पे। ठीक है, नॉन वर्बल को कंसिडर नहीं किया जाता है, क्योंकि फ्लैंडर के ये मानना था कि वर्बल बिहेवियर को अगर हम लोग एनालाइज करेंगे तो वो काफ़ी है, क्योंकि हम लोग जो हम लोग वर्बली जो एक्सप्रेस करते हैं ना वही सब कुछ है अकॉर्डिंग टू फ्लैंडर। ठीक है, तो एंड एंड उनका ये भी मानना था कि वर्बल एंड नॉन वर्बल ना सेम ही, मतलब सेम ही चीज़ एक्सप्रेस करते हैं। अगर हम लोग को गुस्सा आते हैं तो हम लोग मुंह से ही मतलब गुस्सा ही करेंगे, है ना, गाली देंगे, और फेस पे भी हम लोगों का गुस्से वाला फेस ही होगा, है कि नहीं। मतलब वर्बल एंड नॉन वर्बल दोनों आ, मतलब सेम ही होते हैं।
इक्वल होते हैं दोनों। अगर अगर हम लोग हम लोग अगर हैप्पी मूड में है तो हम लोग अच्छा, हम लोगों के वर्बल एंड नॉन वर्बल दोनों से मालूम पड़ेगा कि वो पर्सन के मूड अच्छा है, है कि नहीं। इसीलिए फ्लैंडर ने वर्बल बिहेवियर पे ही जोर दिया, क्योंकि हम लोगों के जो वर्बल बिहेवियर को ऑब्जर्व करके ही हम लोग टोटल बिहेवियर को बता सकते हैं अकॉर्डिंग टू फ्लैंडर, ठीक है। तो एंड यहाँ पे और जो गैलोवे है ना, इनके बाद जो हम लोग पढ़ेंगे गैलोवे Interaction Analysis सिस्टम, वहाँ पे क्या होता है, गैलोवे ने वर्बल नॉन वर्बल दोनों को साथ लेके दोनों को मतलब एक साथ कंसिडर किया है। उस उन उनका मानना था कि वर्बल एंड नॉन वर्बल दोनों इम्पॉर्टेंट है, है ना। एंड कभी कभी एंड दोनों को मतलब एनालाइज करना ज़रूरी है अकॉर्डिंग टू गैलोवे। लेकिन फ्लैंडर ने क्या बोला कि सिर्फ वर्बल बिहेवियर को स्टडी करना ही सफिशिएंट होता है। चलो ठीक है। तो और फ्रेंड्स क्या होता है ना, ये फ्लैंडर ने टेन कैटेगरी दिया था इन्होंने, ठीक है। एंड वर्बल बिहेवियर को ऑब्जर्व किया उन टेन कैटेगरी में, उनमें से three category sorry first four categories, category number one से लेके कैटेगरी नंबर फोर तक, ये फर्स्ट फोर कैटेगरीज को टीचर टॉक कैटेगरी के अंदर आते हैं ये, ठीक है। एंड इनको ना इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस भी माना जाता है इन चार इन फोर कैटेगरीज के। ये टेबल ना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं, पूछते हैं कि टीचर टॉक कैटेगरी कौन कौन सा है, ऐसा भी पूछ सकता है। तो कैटेगरी नंबर वन से लेके कैटेगरी नंबर फोर तक ये टीचर टॉक कैटेगरी है, ठीक है। मतलब रिस्पॉन्स का कैटेगरी, टीचर टॉक रिस्पॉन्स। फिर टीचर टॉक इनिशिएशन बोलने से फाइव सिक्स एंड सेवन, ठीक है। एंड ओनली टीचर टॉक बोलने से टीचर टॉक का कैटेगरी कौन कौन सा है, वन से लेके सेवन तक टीचर टॉक कैटेगरी है, ठीक है। एंड वन से लेके फोर तक ये इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस डालते हैं एंड फाइव सिक्स एंड सेवन ये डायरेक्ट इन्फ्लुएंस डालते हैं। अभी हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप लोग देखो जो फर्स्ट कैटेगरी है, कैटेगरी नंबर वन, ये क्या है, एक्सेप्ट फीलिंग्स। यहाँ पे क्या करते हैं, टीचर जो होते हैं ना वो स्टूडेंट के फीलिंग्स को एक्सेप्ट करते हैं। मतलब स्टूडेंट का जो आ, कुछ आइडियाज़ हो, कुछ उन लोगों का इमोशन हो, उन लोगों का जो भी फीलिंग हो, वो टीचर ना उनको एक्सेप्ट करते हैं, है ना। देन प्रेजेस और एनकरेजेस, सेकेंड कैटेगरी है प्रेजेस और एनकरेजेस। यहाँ पे टीचर क्या करते हैं, अपने स्टूडेंट को वो एनकरेज करते हैं, ठीक है, प्रेज करते हैं उन लोगों को, एनकरेज करते हैं। तो इसी तरह से वो इन्फ्लुएंस करते हैं स्टूडेंट को, ठीक है। एंड थर्ड कैटेगरी क्या है, एक्सेप्ट और यूजेस प्यूपल्स आइडियाज़। कभी कभी क्या होता है ना, तो स्टूडेंट लोग भी अपने आइडिया शेयर करते हैं टीचर के साथ, है ना। तो टीचर क्या करते हैं, अगर टीचर को ऐसा लगता है कि स्टूडेंट ने जो इन्फॉर्मेशन शेयर किया है, जो आइडियाज़ उन्होंने शेयर किया है वो ठीक ही है, अगर उनको ऐसा लगता है तो वो क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं और यूज़ करते हैं प्यूपिल के वो उस आइडियाज़ को जो उन लोगों ने टीचर के साथ शेयर किया है, ठीक है। Then category number four is ask question. तो यहाँ पे टीचर क्या करते हैं, टीचर स्टूडेंट को क्वेश्चन पूछते हैं, है ना। क्वेश्चन कब कब पूछा जाता है, जब टीचर आ, कुछ टॉपिक पढ़ा के ख़त्म हो गया तब भी क्वेश्चन पूछ सकता है। और कब पूछेगा, अगर स्टूडेंट ने कुछ डाउट पूछा टीचर को, स्टूडेंट ने कुछ पूछा, टीचर ने उसको क्लियर किया, फिर उन लोगों का वो डाउट क्लियर हुआ कि नहीं वो जानने के लिए फिर से वो क्वेश्चन कर सकते हैं, है ना। तो आस्क क्वेश्चन हो गया कैटेगरी नंबर फोर, ठीक है। तो next category number five, six and seven, ये टीचर टॉक टॉक का डायरेक्ट इन्फ्लुएंस है। इन तीनों में डायरेक्ट इन्फ्लुएंस क्यों है, एंड ये इनिशिएशन का स्टेज है, टीचर इनिशिएट इनिशिएशन लेते हैं टीचर, ठीक है। जैसे कि लेक्चरिंग, लेक्चरिंग में क्या करेंगे, टीचर लेक्चर देंगे। लेक्चरिंग में क्या होता है, जो जो भी इंफॉर्मेशन होते हैं टीचर के पास, जो भी फैक्ट होते हैं, है ना, जो भी कुछ टॉपिक से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन उनके पास है, नॉलेज उनके पास है, वो ना अपने स्टूडेंट को आ, उस उन उन सब नॉलेज को देते हैं, है ना, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं थ्रू लेक्चरिंग, है कि नहीं। तो ये हो गया डायरेक्ट इन्फ्लुएंस, टीचर डायरेक्ट मतलब लेक्चर देते हैं क्लासरूम में, है ना। देन कैटेगरी नंबर सिक्स हो गया गिविंग डायरेक्शन। यहाँ पे क्या करते हैं, टीचर डायरेक्शन देते हैं अपने स्टूडेंट को, है ना, किसको क्या करना है, कैसे करना है, ये डायरेक्ट डायरेक्टली वो डायरेक्शन देते हैं स्टूडेंट को, एंड स्टूडेंट को क्या करना पड़ता है, उस डायरेक्शन अकॉर्डिंग काम करना होता है, है ना। देन कैटेगरी नंबर सेवन ये है क्रिटिसाइजिंग और जस्टिफाइंग अथॉरिटी। यहाँ पे टीचर क्या करते हैं, स्टूडेंट का जो आ, मतलब अगर कुछ आ, उन लोगों का आइडियाज़, जो आइडिया वो वो लोग अपने टीचर के साथ शेयर कर रहा है, वो अगर वहाँ पे अगर कुछ रॉन्ग रॉन्ग है इंफॉर्मेशन अगर उन लोगों ने शेयर किया है, तो टीचर क्या करेंगे, टीचर उनको क्रिटिसाइज़ करेंगे, है ना। जो भी उन लोगों का जो गलती है, जो उन लोगों का फॉल्स कुछ अगर उनको फॉल्ट अगर दिखाई देगा टीचर को, तो उनको वो टीचर क्रिटिसाइज़ करेंगे, है ना।
तो हो गया। तो नेक्स्ट आ गया प्यूपिल टॉक। देखो प्यूपिल टॉक में क्या होगा, प्यूपिल टॉक में फिर से रिस्पॉन्स एंड इनिशिएशन दो है। रिस्पॉन्स का कैटेगरी है कैटेगरी नंबर एट, इनिशिएशन का है नाइन, ठीक है। एंड रिस्पॉन्स में क्या होगा, pupil talk response, that means teacher अगर कुछ पूछते हैं स्टूडेंट को तो वो लोग रिस्पॉन्स करते हैं, है ना। टीचर जो भी पूछते हैं वो रिस्पॉन्स करते हैं। टीचर अगर डायरेक्शन देते हैं, कुछ करने के लिए देते हैं तो स्टूडेंट लोग करते हैं, तो वो सब क्या हो गया, वो सब हो गया रिस्पॉन्स, ठीक है। एंड प्यूपिल टॉक इनिशिएशन क्या होता है, जब प्यूपिल अपने तरफ से इनिशिएशन लेते हैं, मतलब मानो कि टीचर का टीचर पढ़ा रहे थे लेकिन स्टूडेंट के माइंड में कुछ कंफ्यूजन आया, कुछ डाउट आया, ठीक है, तो वो क्लियर करने के लिए वो लोग ना अपने टीचर को क्वेश्चन पूछेंगे, है ना, अपने डाउट क्लियर करने के लिए। वो हो गया प्यूपिल टॉक इनिशिएशन, प्यूपिल ने पहले इनिशिएट इनिशिएशन लिया, ठीक है। देन साइलेंट और कंफ्यूजन, ये है कैटेगरी नंबर टेन। ये क्या होता है, कभी-कभी क्लासरूम में ऐसा होता है ना, टीचर के तरफ से भी कुछ नहीं हो रहा है, स्टूडेंट के तरफ से भी कुछ नहीं हो रहा है, कुछ टाइम मतलब फुल्ली साइलेंट हो सकता है classroom class teaching learning situation में, है कि नहीं। वो हो गया साइलेंस और कंफ्यूजन। ये किस लिए होता है, कभी-कभी कंफ्यूजन के वजह से भी होते हैं, टीचर और स्टूडेंट के बीच कुछ टाइम के लिए थोड़ा कुछ कंफ्यूजन हो गया तो पूरा क्लास साइलेंट हो गया, है ना। तो साइलेंस और कंफ्यूजन का कैटेगरी हो गया कैटेगरी नंबर टेन। तो आप लोगों को ना ये टेबल याद रखना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। कैटेगरी नंबर वन से टेन तक क्या-क्या नाम है इनका, ये सब कुछ याद रखना पड़ेगा। और अभी क्या होगा, अभी जो ये जो टेबल है ना, इनका, इनके बेसिस पे ये जो ऑब्जर्वर है, जो टीचर के बिहेवियर को ऑब्जर्व करेगा, है ना, Flander Interaction Analysis, ये ऑब्जर्वेशन टूल, जो ये ऑब्जर्वेशन टूल यूज़ करेगा उनको वो एक ट्रेन पर्सन होना ज़रूरी है, ठीक है। वो पर्सन एक ट्रेन पर्सन होना ज़रूरी है एंड उनको ये सब कुछ मेमोराइज करना पड़ेगा ताकि वो ऑब्जर्वेशन जब कर रहा है तब उनको, अगर टीचर लेक्चर दे रहा है क्लासरूम में, मानो कि टीचर लेक्चर दे रहा है, ठीक है, तो उनके माइंड में ना जो ऑब्जर्व कर रहा है ऑब्जर्वर के माइंड में डायरेक्ट ये कैटेगरी नंबर आ जाना चाहिए कि टीचर लेक्चर दे रहा है मतलब वो कैटेगरी नंबर फाइव पे है। अगर टीचर एनकरेज कर रहा है अपने स्टूडेंट को, दैट मीन्स उनके ये ऑब्जर्व जो कर रहा है ना उनके माइंड में डायरेक्ट आना चाहिए कि अभी वो तो कैटेगरी नंबर टू है, ठीक है। अगर स्टूडेंट कुछ पूछ रहा है तो वो कैटेगरी नंबर नाइन है, इसी तरह से, ठीक है। तो जो जो ऑब्जर्वर है वो एक एक्सपर्ट होना ज़रूरी है एंड उनको ना ये सब कोड नंबर, कैटेगरी नंबर सब कुछ याद रखना होता है, ठीक है। तो चलो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे कि Flander interaction analysis system, analysis category system का प्रोसीड्योर क्या होता है, ठीक है, इसको कैसे एनालाइज किया जाता है टीचर बिहेवियर को, ठीक है। तो देखो, interaction analysis is followed by following two procedures. दो प्रोसीड्योर हम लोग फॉलो करते हैं, एक हो गया Encoding, एक हो गया डिकोडिंग, ठीक है। Encoding में क्या करेंगे, जो ऑब्जर्वर है वो Encoding में ना कोड कोड प्रोवाइड करेंगे, मतलब कोडिंग सिस्टम यूज़ करेंगे वो Encoding में, ठीक है। जब वो क्लासरूम कम्युनिकेशन को या क्लासरूम इंटरेक्शन को जब वो रिकॉर्ड करेंगे तब वो पूरा ऐसे लंबा लंबा करके उसको लिखने का टाइम नहीं है। अगर टीचर लेक्चर दे रहा है तो वो ऐसे लेक्चरिंग बोल के नहीं लिखेगा, ठीक है। वो क्या करेगा, वो सिर्फ कोड नंबर नोट करेगा। लेक्चरिंग का कोड नंबर क्या था, फाइव था, तो वो सिर्फ ऐसे फाइव करके लिखेगा, ठीक है। अगर नेक्स्ट उन्होंने देखा कि अभी लेक्चरिंग के बाद टीचर ना स्टूडेंट को कुछ डायरेक्शन दे रहा है, तो डायरेक्शन का कैटेगरी कौन सा था, डायरेक्शन का कैटेगरी था सिक्स, तो वो ऑब्जर्वर अभी सिक्स लिखेगा, ठीक है। इसी तरह से वो पूरा मतलब क्लासरूम कम्युनिकेशन, क्लासरूम इंटरेक्शन को एनालाइज करेगा, ठीक है। वो क्लास अगर 45 मिनट्स का क्लास है तो पूरा 45 मिनट्स वो सिर्फ ऐसे ही कोडिंग के सिस्टम पे पूरा क्लास को रिकॉर्ड करेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट है डिकोडिंग। जब ऐसे रिकॉर्ड कर दिया, ठीक है, कोडिंग सिस्टम पे रिकॉर्ड उन्होंने कर दिया, क्लास अभी ख़त्म हो गया, तो अभी क्या करेगा, अभी वो डिकोड करेगा, ठीक है। डिकोड का मीनिंग क्या है कि पूरा क्लासरूम का क्लासरूम कम्युनिकेशन एक्चुअली कैसा रहा, ठीक है, वो उसका मीनिंग निकालेगा। इंटरप्रिटेशन होता है जो, जिसको हम लोग इंटरप्रिटेशन कहते हैं, तो वो है डिकोडिंग, ठीक है। तो Encoding एंड डिकोडिंग ये दोनों प्रोसेस यूज़ होते हैं। तो अभी देखो Encoding का जो प्रोसेस है, ठीक है, ऐसे मानो कि पहले वो ऑब्जर्वर जाके, ऑब्जर्वर क्या करेगा, यहाँ पे रूल क्या है, जो ऑब्जर्वर है वो क्लासरूम में जाके, मानो कि ये पूरा बेंच है, first bench, second bench, third bench, fourth bench से जाके पूरा जो लास्ट वाला बेंच है ना, ऑब्जर्वर उसी बेंच पे बैठेगा, ठीक है, ताकि आ, किसी को भी प्रॉब्लम ना हो और उनको भी नोट डाउन करने के लिए कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। फिर वो लास्ट में बैठ के सब कुछ ऑब्जर्व करेगा कि टीचर के तरफ से कुछ हो रहा है या प्यूपिल के तरफ से कुछ हो रहा है, कौन इनिशिएशन ले रहा है, कौन रिस्पॉन्स दे रहा है, ठीक है, वो सब कुछ वो नोट डाउन करेगा। मानो कि उन्होंने बैठ के ही पहले देखा कि क्लासरूम पूरा साइलेंट है, तो उन्होंने नोट डाउन कर दिया टेन।
ठीक है। उनके बाद उन्होंने देखा कि क्लासरूम अभी स्टार्ट हो रहा है एंड टीचर ना पहले अपने स्टूडेंट को एनकरेज कर रहे हैं, ठीक है। तो एनकरेजिंग का कोडिंग क्या था, टू था, तो उन्होंने दे दिया टू, ठीक है। फिर क्या देखा, फिर देखा कि टीचर ना स्टूडेंट के कुछ आइडियाज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं, स्टूडेंट के तरफ से कुछ आइडियाज़ आया एंड वो आइडिया ना टीचर एक्सेप्ट कर रहा है, तो वो थ्री दे दिया, ठीक है। इसी तरीके से वो ऑब्जर्वर ना कोडिंग दे रहा है, कोड नंबर लिख रहा है ऐसे ऐसे करके, ठीक है। तो जब पूरा क्लास का मानो कि अगर सिक्सटी मिनट का क्लास है तो ऑब्जर्वर क्या, यहाँ पे रूल क्या है कि जो कोड आपको देना है, जो ऑब्जर्वर है जो कोड वो प्रोवाइड करेगा वो कितने टाइम गैप में करेगा, एवरी थ्री सेकेंड में उनको एक एक कोड देना है, ठीक है। तो पहले उन्होंने बैठ के देखा कि अभी पूरा साइलेंट है क्लासरूम, तो उन्होंने टेन दे दिया, ठीक है। फिर थ्री सेकेंड के बाद, थ्री सेकेंड जब हो गया, फिर देखा अभी क्या चल रहा है, अभी टीचर एनकरेज कर रहा है, ठीक है, तो उन्होंने टू लिख दिया। फिर थ्री सेकेंड के बाद, मतलब एवरी थ्री सेकेंड के बाद वो जो उनको दिख रहा है क्लासरूम में वही कोड के अकॉर्डिंग वो नोट डाउन करेगा, सब कुछ रिकॉर्ड करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर देखा कि आइडियाज़ को एक्सेप्ट करने के बाद अभी टीचर ना आ, पढ़ा रहे हैं, लेक्चर दे रहे हैं, तो ये फाइव हो गया। फिर थ्री सेकेंड के बाद देखा लेक्चरिंग ही चल रहा है, तो फिर से फाइव, ठीक है। फिर लेक्चरिंग के बीच में टीचर ने कुछ डायरेक्शन दिया तो सिक्स आ गया, फिर से लेक्चरिंग हो गया, फाइव हो है, फाइव है। इसी तरीके से पूरा जो सिक्सटी मिनट है क्लास ड्यूरेशन, वो सिक्सटी मिनट हर थ्री सेकेंड के अंदर अंदर उन्होंने इस तरह से कैटेगरी को रिकॉर्ड किया, ठीक है। तो टोटल क्या हो गया, twenty category, twenty category note down कर, ट्वेंटी कैटेगरी पर मिनट हिसाब से एक मिनट में वो ट्वेंटी कोडिंग ऐसे दे सकता है, है कि नहीं। थ्री सेकेंड थ्री सेकेंड करके अगर कोड प्रोवाइड करेगा तो एक मिनट में तो सिक्सटी सेकेंड होता है, तो सिक्सटी सेकेंड में वो मैक्सिमम मतलब ट्वेंटी कोड प्रोवाइड कर सकता है, ठीक है। इसी तरीके से वो पूरा क्लास फोर्टी फाइव मिनट्स का है या वन आवर का है, पूरा क्लास वो रिकॉर्ड करेगा, ठीक है। फिर देखो आप लोग, फिर क्या करेगा वो ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर रिकॉर्ड करने के बाद ये दो दो करके वो कंबाइन करेगा रिकॉर्ड को, दो दो करके, मतलब अभी टेन टू ऐसे लिख दिया, टेन टू, ठीक है। Then two three, two three, ठीक है। देन थ्री फाइव, देन आ गया थ्री फाइव, ठीक है। देन फाइव फाइव, तो आ गया फाइव फाइव, उसके बाद फाइव सिक्स। इसी तरीके से वो सब कुछ नोट डाउन करेगा, ठीक है। तो देखो ऐसे आ गया ten two two three three five five six six five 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 six, इसी तरीके से जितना भी है ना वो सब कुछ नोट डाउन कर लेगा, ठीक है। इसी तरीके से ऑर्डर पेयर बनाएगा वो, ठीक है। तो पेयर बनाने के बाद वो ऑब्जर्वर अभी क्या करेगा, ऑब्जर्वर अभी टेबल टेबल मैट्रिक्स बनाएगा। टेबल मैट्रिक्स क्या होता है, इसी तरीके से एक टेबल होता है। तो यहाँ पे ना कैटेगरी नंबर वन से लेके यहाँ से यहाँ वन टू थ्री फोर ऐसे लेके टेन तक रहेगा, और यहाँ भी यहाँ भी ऐसे one two one two three four ऐसे करके टेन तक रहेगा, ठीक है। ये टेन बाय टेन मैट्रिक्स है, मतलब टेन रो रहेगा एंड टेन कॉलम रहेगा, ठीक है। तो फिर वो क्या करेगा, ये जो ऐसा पेयर उन्होंने बनाया है ना, वो वो पेयर को उस टेबल में पुट करेगा। कैसे पुट करेगा, अभी ये देखो फर्स्ट जो पेयर है ये है टेन कॉमा टू, मतलब ये जो फर्स्ट नंबर है ना टेन कॉमा टू बोलने से फर्स्ट नंबर टेन है, सेकंड नंबर टू है, तो ये फर्स्ट नंबर हमेशा रो नंबर होता है, सेकंड नंबर कॉलम नंबर होता है, ठीक है। अभी ten number row and two number column, तो टेन नंबर रो कौन सा है, ये first row second row third row fourth row ऐसे जाके जो टेन नंबर रो है ये है टेन नंबर रो, और सेकंड कॉलम ये फर्स्ट कॉलम ये सेकंड कॉलम, ठीक है। तो ten number row and second column जहाँ पे मिलेगा तो वहाँ पे वो टेन कॉमा टू लिख देगा, ठीक है। देन टू कॉमा थ्री, ये सेकंड देखो टू कॉमा थ्री, टू क्या है रो नंबर, सेकंड मतलब रो नंबर टू, तो रो नंबर टू कहाँ पे आएगा, रो नंबर टू तो ये है रो नंबर टू है ना, और कॉलम नंबर थ्री तो ये है कॉलम नंबर थ्री, दोनों कहाँ पे मीट कर रहा है, यहाँ पे मीट कर रहा है, तो यहाँ पे आएगा टू कॉमा थ्री, ठीक है, जहाँ पे मीट कर रहा है वही पॉइंट है two comma three. Then three comma five, three comma five कहाँ पे आएगा, ये हो गया थ्री का, ये हो गया फाइव का, है ना, तो थ्री कॉमा फाइव यहाँ पे आएगा। इसी तरीके से क्या करते हैं वो ना पूरा जो उन्होंने रिकॉर्ड किया है उनको जब पेयर बनाया उन सब पेयर को उस टेबल में वो टैली करते हैं, ठीक है, टेबल में टैली करते हैं, ये होता है प्रोसीड्योर। देन अभी डिकोडिंग प्रोसीजर, वो टेबल बना के उन्होंने रख दिया, अभी उनका मीनिंग निकालना है, ठीक है। तो डिकोडिंग अभी आप लोग देखो, हाँ टेबल ना इस तरीके से होता है, इस तरह का एक टेबल होता है। तो जो टेन कॉमा टू, अभी ये ten column ten row, ten comma two बोलने से क्या होगा, row number two column, row number ten column number two, ये हो गया रो नंबर टेन, ये हो गया कॉलम नंबर टू, दोनों आके यहाँ पे यहाँ पे मीट किए, तो यहाँ पे यहाँ पे हम लोग टेन कॉमा टू यहाँ पे एक ऐसे तेली कर देंगे, ठीक है। फिर टू कॉमा थ्री बोलने से टू कहाँ पे है, two row number two column number three, तो ये टू रो ये थर्ड कॉलम यहाँ पे मिल रहा है, तो यहाँ पे एक हम लोग तेली कर देंगे। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ऐसे एक लाइन बना देंगे। ये सब जो लाइन बनाया हुआ है ना, ये सब तेली है, तेली आप लोगों को मालूम ही होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से टेबल बनाते हैं। उसके बाद हम लोग डिकोडिंग करेंगे। डिकोडिंग में देखो इंटरप्रिटिंग द, डिकोडिंग का मीनिंग क्या है, इंटरप्रिटेशन। अभी जो मैट्रिक्स जो टेबल बनाया है ऑब्जर्वर ने, अभी उनको इंटरप्रिटेशन, उनको इंटरप्रिट करेंगे। तो टीचर टॉक रेशियो आपको निकालना है, ठीक है, टीचर टॉक रेशियो। तो आप देखो टीचर टॉक रेशियो बोलने से आप मेन टेबल पे आओ, ऐसा कितना टीचर टॉक से रिलेटेड कैटेगरी कितने हैं, वन से लेके सेवन तक टीचर टॉक से रिलेटेड है। तो टीचर टॉक रेशियो बोलने से क्या होगा, वन से लेके सेवन तक जितना टेली आपको मिला, ठीक है, उनका टोटल आएगा। वन से सेवन तक जितना टेली आपको मिला उनका टोटल आएगा, और डिवाइडेड बाय क्या होगा, टोटल टेली, मतलब वन से लेके टेन तक जितना टेली आपको आया। देखो इस टेबल में ही दिखा रही, ये टेबल ऐसे ही एग्जाम्पल के लिए लेके आई। ये ब्लू बॉक्स अभी मत देखो आप लोग, इसका कॉन्सेप्ट अलग है, हम डिस्कस करेंगे। तो अभी देखो वन से लेके सेवन तक ये है वन, वन जो है ना इस कॉलम में कुछ है, कुछ भी नहीं है। सेकंड कॉलम में कुछ है, हाँ वन है, ठीक है। थर्ड कॉलम में, थर्ड कॉलम में भी एक वन है, फोर्थ कॉलम में वन है, फिफ्थ कॉलम में क्या है, टू टू वन है। तो ऐसे करके one two three four five six seven, one से लेके सेवन तक टोटल कितना कितना नंबर आप लोगों को दिखने को मिला है वो सब आएगा। टोटल कितना नंबर हम लोगों ने देखा, one two three four five six seven eight nine ten eleven, ठीक है, टोटल इलेवन है वन से लेके सेवन तक। एंड वन से लेके टेन तक कितना है, तो यहाँ तक इलेवन था तो ट्वेल्व, ट्वेल्व है टोटल। तो वन से लेके सेवन तक टोटल इलेवन है एंड वन से लेके टेन तक टोटल ट्वेल्व है, तो eleven by twelve into hundred, ये हो गया टीचर टॉक रेशियो, ठीक है। ऐसे करते हैं टोटल टोटल ट्वेल्व एंड बाकी वन से लेके, तो ऐसे देखते हैं। फिर similarly pupil talk ratio, pupil talk कौन कौन सा था, प्यूपिल टॉक तो दो ही था, एट एंड नाइन, ठीक है। तो कॉलम एट में आ, कितना मिला एंड कॉलम नाइन में कितना है, कॉलम एट में तो कुछ भी नहीं है यहाँ पे एंड कॉलम नाइन में भी कुछ भी नहीं है, तो ज़ीरो आएगा, ज़ीरो। एंड टोटल कितना था, टोटल ट्वेल्व, तो zero by twelve into hundred, तो ये ज़ीरो ही हो गया, मतलब प्यूपिल टॉक ज़ीरो है, प्यूपिल ने प्यूपिल टॉक नहीं मिला क्लासरूम में, ठीक है। साइलेंस और कंफ्यूजन, उसी तरह साइलेंस कंफ्यूजन का कैटेगरी कौन सा था, कैटेगरी नंबर टेन, ठीक है। तो टेन में हम लोग देखेंगे कितना टेली है, टेन में अगर एक ही टेली है तो वन लिखेंगे, टोटल टेली तो ट्वेल्व था, one by twelve into hundred, ठीक है। तो ये करने से साइलेंस और कंफ्यूजन रेशियो निकल के आएगा। Number four, indirect influence by direct influence. तो हम लोगों ने टेबल में देखा था इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस से रिलेटेड कौन कौन सा है, ये है इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस, वन से लेके फोर तक इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस एंड फाइव से लेके सेवन तक डायरेक्ट इन्फ्लुएंस, ठीक है। तो हम लोग अभी क्या करेंगे, इनडायरेक्ट एंड डायरेक्ट का रेशियो चाहिए, तो आप लोग क्या करोगे, वन से लेके फोर तक जो भी कॉलम है ना टेबल में उनका टोटल निकालोगे, कितना कितना टेली है वन से लेके फोर तक, तो वो टोटल टेली न्यूमरेटर में आप लोग पुट करोगे, उसको डिवाइड करोगे किससे, फाइव से लेके सेवन तक कितना टेली है उससे डिवाइड करोगे, करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, सेम प्रोसीड्योर, ठीक है। तो आ गया sum of columns of one two three four, उसको डिवाइड करेंगे कॉलम फाइव सिक्स सेवन में जितना टेली है, ठीक है, एंड हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर इसका वैल्यू आपको वन से ज़्यादा मिला, वन से ग्रेटर रिजल्ट कब आ सकता है, रेशियो वन से ग्रेटर कब होगा, वन से ग्रेटर होने के लिए क्या होना पड़ेगा, ये जो न्यूमरेटर पार्ट डिनोमिनेटर पार्ट से बड़ा होना पड़ेगा, है ना। ऊपर वाला पार्ट, मानो कि ऊपर वाला पार्ट फोर है, फोर है, नीचे वाला पार्ट थ्री है, ठीक है, ऊपर वाला पार्ट ज़्यादा है तो तभी तो आंसर यहाँ पे वन पॉइंट कुछ आएगा, है ना। ऊपर वाला पार्ट अगर कम है, मानो कि थ्री है, नीचे वाला पार्ट फोर है, तभी तो वन में नहीं आएगा, तभी पॉइंट समथिंग आएगा यहाँ पे, है ना। तो वन से ज़्यादा आने के लिए क्या होना पड़ेगा, जो न्यूमरेटर पार्ट है वो वैल्यू हमेशा ग्रेटर होना पड़ेगा डिनोमिनेटर से। तो न्यूमरेटर में क्या है, न्यूमरेटर में इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस है, मतलब इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस का वैल्यू ग्रेटर होगा, ज़्यादा होगा डायरेक्ट इन्फ्लुएंस से, ठीक है। तो यही दिया है कि अगर रेशियो वन से ज़्यादा है तो इनका मीनिंग है कि टीचर का इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस ज़्यादा है डायरेक्ट इन्फ्लुएंस से, ठीक है। चलो, तो ये है indirect to direct teacher talk ratio, indirect to direct. तो इनडायरेक्ट कौन कौन सा था, वन कैटेगरी नंबर वन से लेके कैटेगरी नंबर फोर तक इनडायरेक्ट है एंड डायरेक्ट है फाइव टू सेवन, ये सेम ही है, ठीक है, सेम टाइप। ये देखो अभी pure indirect to pure direct, pure indirect बोलने से, प्योर इनडायरेक्ट बोलने से हम लोग कैटेगरी नंबर फोर को कंसीडर नहीं करेंगे, क्योंकि ये यहाँ पे ना डायरेक्ट इनडायरेक्ट थोड़ा मिक्स होते हैं आस्क क्वेश्चन में, है ना। आस्क क्वेश्चन में थोड़ा डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट मिक्स होता है, इसीलिए इनको हम लोग ना प्योर इनडायरेक्ट में इनको कंसिडर नहीं करते हैं आस्क क्वेश्चन में। तो प्योर इनडायरेक्ट कौन कौन सा होगा? इनडायरेक्ट फीलिंग्स को एक्सेप्ट करना, ये इनडायरेक्ट हो गया। एनकरेज करना स्टूडेंट को, ये इनडायरेक्ट हो गया। एंड उन लोगों के आइडियाज़ को एक्सेप्ट करना, वो भी इनडायरेक्ट हो गया, टीचर के तरफ से इनडायरेक्ट, ठीक है। एंड टीचर के लिए डायरेक्ट कौन कौन सा हो गया? डायरेक्ट हो गया गिविंग डायरेक्शन, ये टीचर डायरेक्ट करते हैं। एंड जो क्रिटिसाइज करते हैं या जस्टिफाई करते हैं तो वो हो गया डायरेक्ट, ठीक है। लेकिन लेक्चरिंग में क्या होता है, लेक्चरिंग इनको हम लोग डायरेक्ट नहीं मान सकते हैं लेक्चरिंग को, ठीक है। यहाँ पे ना क्या करते हैं टीचर, यहाँ पे टीचर कंटेंट को लेके चलते हैं, है ना। ये जो कैटेगरी नंबर फोर एंड फाइव है ना, ये दोनों कंटेंट से रिलेटेड है, हम लोग पढ़ेंगे अभी। ये दोनों कंटेंट से रिलेटेड है, टोटल कंटेंट पे फोकस करते हैं ये, ठीक है। तो in the pure indirect to pure direct, pure indirect में ऐसे हम लोग फोर कैटेगरी को नहीं लाएंगे एंड प्योर डायरेक्ट में हम लोग फाइव को नहीं लेंगे, ठीक है। तो प्योर डायरेक्ट में सिर्फ सिक्स और सेवन को लेंगे, तो उसी हिसाब से हम लोगों ने हम लोगों को करना है ये, ठीक है। Then pupil initiation ratio, pupil initiation ratio, इसमें क्या होगा? प्यूपिल इनिशिएशन का कौन सा कैटेगरी था? कैटेगरी नंबर नाइन। तो कैटेगरी नंबर नाइन में जो हम लोगों को टोटल मिला है वो हम लोग देखेंगे, टोटल टेली कितना है नाइन में, उनको डिवाइड करेंगे एट एंड नाइन में कितना टेली है टोटल, ठीक है। क्योंकि अभी तो प्यूपिल से रिलेटेड कैटेगरी चाहिए ना, तो पूरा वन से लेके टेन तक नहीं लेंगे हम, हम लोग सिर्फ एट एंड नाइन में जितना है उसी से डिवाइड करेंगे, ठीक है, इंटू हंड्रेड। ये आप लोग एक एक बार देख लेना, ये एग्ज़ाम में आते हैं, ठीक है। और अगर आपको कोई भी डाउट हो, कंफ्यूजन हो, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, मैं वो डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो देखो स्टेडी स्टेट सेल, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, स्टेडी स्टेट सेल। तो स्टेडी का मतलब क्या है, स्टेडी स्टेट क्या होता है? जो कि सेम रहता है, है ना। स्टेडी का मतलब क्या है, सेम रहता है। मगर आ, मानो कि टीचर ना लेक्चर दे रहा है तो ऑब्जर्वर ने फाइव दे दिया, ठीक है। तो वो ऑब्जर्वर को तो ऑब्जर्वर को हर थ्री सेकेंड में कोड देना है, है ना। तो अभी वो देख रहा है कि टीचर लेक्चर दे रहा है तो उन्होंने फाइव दे दिया, ठीक है। थ्री सेकेंड के बाद उन्होंने देखा कि टीचर लेक्चर ही दे रहा है तो उन्होंने फिर से फाइव दे दिया, ठीक है। फिर देखा कि फिर लेक्चर ही दे रहा है, फिर से फाइव दे दिया। फिर देखा कि हाँ बीच में डायरेक्शन दिया तो उन्होंने सिक्स दिया, ठीक है। तो ऐसे ऐसे कोड कर रही है, कोडिंग कोड में वो नोट डाउन कर रहा है ऑब्जर्वर। फिर जब वो पेयर बनाएगा तो क्या बनाएगा, इसे फाइव फाइव करके एक पेयर आ गया, है ना, फाइव फाइव एक पेयर आ गया। नेक्स्ट पेयर क्या होगा, ये फाइव से ख़त्म हुआ ना, वो नेक्स्ट पेयर फाइव से शुरू होगा, फाइव फाइव फिर से फाइव फाइव आ गया, है ना। यहाँ पे फाइव सिक्स आएगा, तो आप लोग देखो ये जो फाइव फाइव हम लोगों ने लिख दिया, फाइव कोमा फाइव, ठीक है, और मानो कि टीचर ना स्टूडेंट को एनकरेज कर रहा था तो टू हो गया, फिर थ्री सेकेंड के बाद देखा कि फिर से एनकरेज कर रहा है, फिर टू ही हो गया, तो टू टू करके एक हम लोगों को पेयर मिल गया, है ना। तो ऐसा जो भी पेयर है जिनमें दोनों नंबर सेम होता है, इनका मीनिंग क्या है? इनका मीनिंग ये है कि टीचर फाइव फाइव का मीनिंग क्या है, टीचर एक्सप्लेन कर रहा था, मतलब लेक्चर दे रहा था, और फाइव सेकेंड के थ्री सेकेंड के बाद फिर लेक्चर दे ही रहा है, मतलब वो स्टेट ना, वो लेक्चरिंग स्टेट पे है ना टीचर, वो स्टेट स्टीडी है, वो स्टेट मतलब चेंज नहीं हुआ है, वही स्टेट चल रहा है, ठीक है। थ्री सेकेंड के बाद भी टू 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 का मीनिंग क्या है, टू का मीनिंग है एनकरेज करना, टीचर एनकरेज कर रहे थे स्टूडेंट को, एंड थ्री सेकेंड के बाद जब फिर से कोडिंग देने का टाइम आया, फिर देखा कि टीचर एनकरेज ही कर रहे हैं, मतलब ये टू का स्टेट ना चल ही रहा है, स्टेडी है वो, ठीक है। तो स्टेडी स्टेट सेल क्या होता है, जो इस टाइप का सेल होता है, one one two two three three four four five five six six seven seven, ठीक है, eight eight nine nine ten ten, ये जो सेल होता है ना, दस टोटल टेन सेल होते हैं, वो हो गया steady state cell. And steady state का मीनिंग है एक ही स्टेट चल रहा है कुछ टाइम के लिए, ठीक है। चलो तो ये हो गया। देखो ये जो ब्लू ब्लू से दिया है ना वो स्टेडी स्टेट है, वन वन, यहाँ भी वन, इस साइड भी वन, टू टू, इस साइड से भी टू, इस साइड से भी टू, थ्री थ्री, यहाँ भी थ्री थ्री, फोर फोर, है ना। जहाँ पे जहाँ जहाँ पे वो लोग मीट कर रहे हैं वहाँ वहाँ पे मैंने ब्लू कर दिया, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा यहाँ तक। स्टेडी स्टेट रेशियो को हम लोग कैसे निकालेंगे, स्टेडी स्टेट सेल कौन कौन सा है, one one two two three three ऐसे लेके टेन टेन तक, ठीक है। तो ये जो ये जो ब्लू ब्लू पोर्शन है ना, उनमें जितना भी टेली हमको मिला है, कितना टेली मिला है देखो, एक यहाँ पे मिला है टू, यहाँ पे मिला है वन, और बाकी में खाली है, बाकी ब्लू पोर्शन खाली है, टोटल मतलब थ्री मिला है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, total of ten diagonal cells, ठीक है, total of ten diagonal cells, तो उनके जो टोटल है उनको डिवाइड करेंगे total of all categories. Total of all categories कितना मिला था हम लोग को, अभी इस केस में ट्वेल्व मिला था, तो ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, three by twelve into hundred आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आप लोग देख लेना एक बार। फिर देखो pupil pupil steady state ratio, pupil steady state ratio देने से, स्टेडी स्टेट बोलने से तो दोनों में सेम रहता है, तो प्यूपिल स्टेडी स्टेट, प्यूपिल से रिलेटेड कौन कौन सा कैटेगरी है, एट एंड नाइन, तो स्टेडी स्टेट रेशियो बोलने से एट के साथ एट ही आएगा, नाइन के साथ नाइन आएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, जो एट एट का सेल है एंड जो नाइन नाइन का सेल है उनमें से कितना टेली है वो देखेंगे, उनको प्लस करेंगे, एंड डिवाइड किससे करेंगे, एट एंड नाइन कॉलम में टोटल जितना के लिए टेली है। अभी देखो eight eight and nine nine में टोटल कितना है, एट एट कौन सा है, इस साइड से भी एट, इस साइड से भी एट, ये हो गया एट एट, एट एट में तो कुछ भी नहीं है, है ना। नाइन नाइन ये हो गया नाइन, ये हो गया नाइन, तो नाइन नाइन में भी कुछ भी नहीं है, मतलब ज़ीरो है। एट एट सेल में भी ज़ीरो है, नाइन नाइन सेल में भी ज़ीरो है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, है ना। And total eight and nine में कितना है, एट एंड नाइन में, एट में कुछ नहीं है, नाइन में कुछ नहीं, ज़ीरो है, तो ये नहीं आएगा, ठीक है। प्यूपिल स्टेडी स्टेट रेशियो नहीं मिला है हम लोगों को, अनडिफाइन है ये, ठीक है। तो प्यूपिल, चलो तो आप लोग ये एक बार पढ़ लेना। और ये लास्ट है कंटेंट क्रॉस रेशियो। तो वन से लेके टेन तक ऐसा दो कैटेगरी है जो कि सिर्फ कंटेंट से रिलेटेड है। कौन कौन सा कैटेगरी, एक हो गया कैटेगरी नंबर फोर, एक हो गया category number five. Category number four में क्या था, ask question, and category number five क्या है, लेक्चरिंग, ठीक है। टीचर लेक्चर जब देंगे क्लासरूम में तो वो कंटेंट से रिलेटेड लेक्चर ही देते हैं, है ना, तो वो टोटली कंटेंट से रिलेटेड है। एंड जब वो क्वेश्चन पूछेंगे ना आफ्टर लेक्चरिंग, जब क्वेश्चन पूछेंगे वो कंटेंट से रिलेटेड क्वेश्चन ही पूछेंगे, ठीक है। तो जो category number four and five होते हैं वो कंटेंट पे फोकस करते हैं, कंटेंट कवरेज पे फोकस करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए कंटेंट क्रॉस रेशियो बोलने से क्या होगा, जो कॉलम फोर एंड फाइव में टोटल जितना टेली हम लोगों को मिला है उसको डिवाइड करना पड़ेगा टोटल टेली से, ठीक है। हम लोग अभी देखेंगे फोर एंड फाइव में टोटल कितना, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, टोटल कितना टेली, फोर में, फोर में एक ही है एंड फाइव में कितना है, दो दो एक, टोटल कितना हो गया one two three four five six, total six. That means four and five column में टोटल सिक्स है। तो हम लोग क्या करेंगे, टेलीस इन टोटल इसमें सिक्स मिला और टोटल टेली तो ट्वेल्व था, तो six by twelve into hundred ये हो गया, ठीक है, मतलब फिफ्टी आएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे एक दिया है कि इंडियन क्लासरूम में ये जो कंटेंट क्रॉस रेशियो है कि क्योंकि एक क्लासरूम में ज़्यादा ध्यान हम किस पे देते हैं, कंटेंट पे ही तो देते हैं, है ना, इसीलिए कंटेंट क्रॉस रेशियो का इंडियन क्लासरूम में ना कंटेंट क्रॉस रेशियो 59 देखने को मिलते हैं एंड अमेरिकन नॉर्मेटिव जो एक्सपेक्टेशन है वो 55 है, मतलब 50 से ज़्यादा है, है ना। कंटेंट पे फोकस हम लोगों का 50 से ज़्यादा होता है, उसी हिसाब से आप लोग देख लेना, ठीक है। चलो तो एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेज आप लोगों को मालूम ही होगा शायद, क्या क्या एडवांटेज है कि हम लोग टीचर बिहेवियर को एनालाइज कर सकते हैं, है ना। टीचर का, टीचर के बिहेवियर एनालाइज करने से क्या फ़ायदा होगा, टीचर को ना अपने बिहेवियर मॉडिफाई करने का मौका मिलते हैं, क्योंकि वहाँ पे फीडबैक दिया जाता है, है ना। एंड यहाँ पे क्या होता है, टीचर कैसा पढ़ा रहा है वो उस वो नहीं बताते हैं, वो ये इस पे फोकस करते हैं कि टीचर के मतलब Interaction Analysis पे फोकस करते हैं, टीचर के बिहेवियर पे फोकस करते हैं, ठीक है। और क्या देखते हैं, डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज ये है कि जो टोटल टेन कैटेगरी है ना, उनमें से ज़्यादा कैटेगरी टीचर से रिलेटेड है, है ना। स्टूडेंट से रिलेटेड सिर्फ दो ही कैटेगरी है, एट एंड नाइन। <clears throat> बाकी जो सेवन कैटेगरी टीचर से रिलेटेड है। लेकिन क्लासरूम सिचुएशन में क्या होना चाहिए, टीचर और स्टूडेंट का आ, मतलब रोल इक्वल होना चाहिए, है कि नहीं? तो तभी ना, तभी क्या होगा, तभी क्लासरूम सिचुएशन ना इफ़ेक्टिव हो सकता है, है ना। टीचर का ज़्यादा दे दिया, स्टूडेंट का बहुत कम दे दिया, ये एक एक डिसएडवांटेज है इनका, ठीक है। और जो ऑब्जर्वर है, जो ऑब्जर्व करेंगे टीचर बिहेवियर को, वो एक एक्सपर्ट होना पड़ेगा, ठीक है। तो वो भी अगर वो एक्सपर्ट नहीं होगा तो क्या होगा, तो यहाँ पे आ, कोई भी कुछ भी रिजल्ट आ सकता है, है ना। और कभी-कभी क्या होता है, सब्जेक्टिविटी भी आते हैं। सेम क्लास अगर दो लोग ऑब्जर्व करेंगे तो कभी-कभी क्या होगा, कहीं कहीं पे मानो कि टीचर लेक्चर दे रहे हैं लेकिन किसी ने उनको फाइव नौ फाइव करके रिकॉर्ड किया और किसी को क्या लगा, किसी को ऐसा लगा कि टीचर कुछ डायरेक्शन दे रहे हैं तो उन्होंने सिक्स करके रिकॉर्ड किया, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, सब्जेक्टिविटी भी आते हैं, वो भी एक डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो चलो फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्लास में हम लोग गैलोवे डिस्कस करेंगे। आप लोग फ्लैंडर अच्छे से पढ़ लेना, इसके एनालिसिस पार्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग अच्छे से देखो। और अगर कोई भी कंफ्यूजन है ना तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, मैं उनको क्लियर करने के लिए कोशिश करूँगी, ठीक है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड लोगों के साथ एंड सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को। चलो हम लोग मिलते हैं गैलोवे के वीडियो के साथ बहुत ही जल्द, ठीक है। Thank you.